Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. So guys, Pravina batch में आपका स्वागत है और चल रही है हमारी डिफरेंशिएशन। हम डिफरेंशिएशन टॉपिक यहाँ पे स्टार्ट करने जा रहे हैं। बेसिकली हम यहाँ पे जो कंटेंट देख रहे हैं वो महाराष्ट्र बोर्ड का है यहाँ पे मेनली। तो डिफरेंशिएशन आपके सामने है और इस चैप्टर में हम देखेंगे कि डिफरेंशिएशन करने की कौन-कौन सी टेक्निक होती है। तो डिफरेंशिएशन क्या होता है, अगर आपके पास कोई फंक्शन दिया गया है y is equals to f x, okay, तो आप निकालते हैं कि फंक्शन y जो है वो क्या है, x का फंक्शन है। फंक्शन y किसका फंक्शन है, x का। तो बेटा x को यहाँ पे बोलते हैं इंडिपेंडेंट वेरिएबल, x को बोलते हैं बेटा इंडिपेंडेंट वेरिएबल, और बेटा यहाँ पे y को बोलते हैं डिपेंडेंट वेरिएबल। Y को बोलते हैं हम डिपेंडेंट वेरिएबल, मतलब x बदलेगा तो y बदलेगा, x के बदलने के ऊपर क्या बदलेगा, y बदलेगा।
Depend Y
जैसे आप कह लीजिए आपके मार्क्स, तो मार्क्स आपके जो है वो फंक्शन है आपके किसके, स्टडी आवर्स के। किसके, स्टडी आवर्स के। Marks are the function of time, मतलब आप कितना टाइम देते हैं पढ़ाई में उस पर डिपेंड करेगा। तो अगर आप टाइम को इंक्रीज करेंगे तो आपके मार्क्स भी इंक्रीज होंगे, और अगर आप टाइम को डिक्रीज करेंगे तो मार्क्स भी क्या होंगे, डिक्रीज होंगे। तो यहाँ पे टाइम जो है वो इंडिपेंडेंट वेरिएबल है और जो मार्क्स है वो डिपेंड कर रहा है किस पे, टाइम पे। So this is dependent variable. But आपके मन में अगर कभी जानने की इच्छा हुई कि अगर मैंने अपने पढ़ाई में दो घंटे का इंक्रीज कर दिया है ना, मतलब टाइम को मैंने दो घंटे से बढ़ा दिया, तो मार्क्स मेरा कितने बढ़ जाएगा, ऐसा जानने की इच्छा होती है नेचुरली कि अगर हमने दो घंटे बढ़ा दिए अपनी पढ़ाई को तो बताइए हमारे मार्क्स कितने बढ़ करके आ जाएँगे। हालाँकि ऐसी कोई मशीनरी नहीं है क्योंकि बीच में आपका ब्रेन भी फंसा हुआ है। अब आप पढ़ते रहे बट आपका ब्रेन एक्टिव नहीं है तो आपके एक नंबर भी ना बढ़े, है ना। तो बट टाइम बढ़ाने से मार्क्स यदि इंटेलिजेंटली आप पढ़ रहे हो तो बिल्कुल बढ़ेंगे। तो आप जानना चाहते हो कि कितने बढ़ेंगे, इस चीज को हम बोलते हैं डिफरेंशिएशन करना। ओके, सो एक्चुअली डिफरेंशिएशन का मेन हमारा मोटिव क्या है, रेट मेजरमेंट। क्या क्या मेजरमेंट बेटा?
rate
हाँ, रेट मेजरमेंट। तो बेटा रेट मेजरमेंट, जैसे एक क्वांटिटी हमारे पास y है और एक क्वांटिटी है x है, so this is called change in y upon change in x। इसको बोलते हैं एवरेज रेट ऑफ चेंज। क्या बोलते हैं इसको बेटा?
average
हाँ, average rate of change in y with respect to change in x, change in x मतलब कि अगर आप x में चेंज कर रहे हैं तो आपके y में कितना चेंज आएगा, आपके y में कितना चेंज आएगा। जैसे समझो बच्चों, जैसे हेल्थ है आपकी, तो हेल्थ किसका फंक्शन है बेटा, डाइट का। किसका फंक्शन है, डाइट का। मान लीजिए आपकी डाइट पहले डी वन अमाउंट थी और आपने चेंज करके अपनी डाइट कितनी कर ली, डी टू। अब डाइट के अकॉर्डिंगली बेटा हेल्थ भी चेंज होगी। आपकी पहली हेल्थ थी एच वन और दूसरी हेल्थ कितनी हो गई, एच टू। तो आपकी डाइट का यदि मैं चेंज बताऊं यहाँ पे, तो डाइट का चेंज कितना है, डेल्टा डी।
आपकी डाइट का चेंज कितना है? Delta D, and delta D is equals to D two minus D one.
D D
और हेल्थ का चेंज कहा जा सकता है delta H, that is equals to H two minus H one. Clear? तो आप इसको ऐसे समझें कि अगर डेल्टा डी डाइट चेंज में कितना फर्क आता है? डेल्टा एच का। अगर आप डेल्टा डी अपनी डाइट को बदल देते हैं तो हेल्थ में कितना फर्क आता है? डेल्टा एच का।
H
तो यूनिट डाइट चेंज में कितना चेंज आएगा बेटा, कितना फर्क आएगा? Delta H upon delta D.
D
समझ में आ गया? मतलब अगर आप अपनी डाइट को डेल्टा डी से बदलते हैं तो डेल्टा एच का परिवर्तन आता है। तो अगर यूनिट से बदलेंगे, एक से बदलेंगे, अब आप कहोगे सर एक से क्यों निकालेंगे? क्योंकि भैया आपके पास एक है तो आपके पास सब कुछ है।
हाँ।
अगर आपको एक आर्टिकल का प्राइस पता है कि एक चीज इतने रुपए की आ रही है तो आप चाहे दस करोड़ की निकाल लो, दस लाख निकाल लो, मर्जी आपकी। तो इसलिए this is rate of change of H with respect to rate of change of with respect to D, with respect to change in D. समझ में आ गया?
हाँ।
मतलब परिवर्तन निकालना कि कैसे बदल रहा है। समझ गए ना?
हाँ।
आपने अपने दोस्तों को कहा होगा आजकल तो तुम्हारे भाव बहुत बढ़ गए हैं, तो डिफरेंशिएशन ही है, वो निकाल सकता है भाव कितने बढ़ गए हैं।
हाँ।
समझ गए ना? आपने अपने दोस्तों को कहा होगा तुम तो यार बहुत बदल गए हो, जब हम पहली बार मिले थे टाइम टी वन था और आज टाइम टी टू है। जब तुम पहली बार मिले थे तो तुम एक्स वन थे, आज तुम बहुत बदल गए हो एक्स टू। दोस्त ने पूछ लिया कितना बदल गए हो, तो आपको डिफरेंशिएशन करके बताना पड़ेगा कि तुम इतना बदल गए हो। समझ में आ गया? तो बदलाव की मात्रा नापी जा सकती है यहाँ पे। तो यहाँ पे x का बदलाव क्या है? Delta x। यहाँ टाइम का बदलाव क्या है? Delta t। तो अगर आप टाइम के साथ x का बदलाव नापना चाहते हैं तो आपको क्या करना पड़ेगा? डिफरेंशिएशन करना पड़ेगा। तो ये कहलाता है एवरेज चेंज। क्या कहलाता है ये?
एवरेज
एवरेज चेंज। अब इसी में अगर आप डेल्टा टी को जीरो की पास कर दें, मतलब समय बिल्कुल ना के बराबर, ना के बराबर, मतलब इतना आपने समय कम कर दिया कि बिल्कुल टाइम का स्पैन बहुत कम हो गया।
बारह
जैसे मान लीजिए ये टाइम वन था और ये टाइम टू था, इसके बीच का जो गैप था बेटा वो था डेल्टा टी, बट आपने इसको इतना क्लोज ला दिया, इतना क्लोज ला दिया कि ये जो पूरा चेंज था ये एक सेकेंड पर सिमट करके रह गया। इस सेकेंड को क्या बोलते हैं? इंस्टेंट। क्या बोलते हैं बेटा?
इंस्टेंट
इंस्टेंट, पल। तो अगर किसी पल भर का चेंज आपको नापना हो तो आपको डेल्टा टी को जीरो से अप्रोच कराना पड़ेगा, और डेल्टा टी के जीरो अप्रोच करते ही आपका जो delta x upon delta T है वो बन जाएगा कितना बेटा?
E
D x by D T.
D T
तो D x by D T क्या आपको मेजर करके क्या देगा? Instant change of x with respect to change in time.
time
Instant, पलक झपकते ही। समझ में आया? आपने किसी को चांटा मारा, फटाक से जो परिवर्तन हुआ है तुरंत आपको दे देगा इंस्टेंट। ठीक है?
हाँ।
तो instant rate of change, so d x by d t आपको क्या देता है? D x by d t. देखिए आपने दो चीजें देखी, एक delta x by delta t वो एवरेज था, और d x by d t क्या है बेटा? Instant change of x with respect to T, ठीक है ना?
T
Instant change of x with respect to T.
T
अगर आप विद रिस्पेक्ट टू टी हटा देते हैं तो यहाँ पे एक चीज डाल लीजिए, रेट। क्या डाल दीजिए? रेट, क्योंकि टाइम के रिस्पेक्ट में किसी भी चीज का बदलाव रेट कहलाता है। क्या कहलाता है? रेट। तो इसको ऐसे भी लिखा जा सकता है, instantaneous rate of change of x, बस हो गया। क्योंकि आपने रेट वर्ड डाल दिया तो दुनिया तैयार है इस चीज को समझने के लिए आप किसकी बात कर रहे हैं, विद रिस्पेक्ट टाइम। समझ गए क्या रेट चल रहा है आजकल, क्या भाव चल रहा है आजकल।
हाँ।
सो रेट एंड भाव ये सब के सब किस पे, किस पे टाइम बेस होते हैं ना। समझ में आ गया ना। आलू का आप रेट पूछने जाते हैं, आलू का कभी प्राइस नहीं होता है क्योंकि इनमें रेट बदलता रहता है, ये सो नो।
हाँ।
बट मैगी प्राइस की चीज़ है, बिल्कुल फिक्स रहेगा, एमआरपी इतना लिखा हुआ है, यस और नो।
यस
तो रेट जो होता है बिल्कुल फिक्स होता है, मगर सॉरी उल्टा बोल गया, रेट बदलता रहता है और प्राइस फिक्स रहता है। क्लियर कि not clear?
Clear
yes. तो ये हम मेनली अभी तो मैंने बताया आपको कि डिफरेंशिएशन होता क्या है, हम कम जिंदगी में करते क्यों हैं डिफरेंशिएशन, समझ में आ गया। एक और अच्छी चीज़ बता देता हूँ, आपने अगर कोई इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल चलाया है या आजकल डिजिटल डिस्प्ले होता है, आपने देखा होगा पल्सर वगैरह में, आप जितने की स्पीड चलाओगे यहाँ पे लिख करके आ जाता है thirty two K M P H, बोली हाँ है ना।
हाँ।
तो ये आपको उस समय आपके चक्के किस रफ्तार से घूम रहे हैं वो कैलकुलेट करके दे देता है। तो ये इंस्टेंटेनियस मेजरमेंट है, समझ में आ गया।
हाँ
इंस्टेंटेनियस स्पीड आपको तुरंत करके दे देता है। और ये कैसे करता है, वहां पे एक किट लगी होती है जिसको बोलते हैं डिफरेंशिएटर किट। ओके, एक चिप लगी होती है जो आपको डिफरेंशिएट करके वैल्यू तुरंत दिखाती है आपके डिस्प्ले पे। आपके कार में भी बन के आता है, आजकल कार में भी बन करके आता है। क्लियर कि not clear?
हाँ
फ्यूल जो होता है, फ्यूल मीटर, वो भी आपको पूरा पूरा दिखाई देता है। अगर आपका 10 ग्राम फ्यूल भी कम हो जाएगा तो उसमें वो मेजर करके आपको दिखा देगा। सो these all, ये क्या होता है आपके पास डिफरेंशिएटर होता है। अस्पताल में देखिए जब आप जाते हैं तो आपका ईसीजी होता है, इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ, है ना।
हाँ।
तो ये देखिए कुछ इस तरीके के बीप्स बनते हैं जिंदा आदमी के लिए, और यदि ये हो गया तो निपट गया, क्योंकि कांस्टेंट फंक्शन हो गया। कांस्टेंट फंक्शन में कोई वाइब्रेशन आएगा ही नहीं। तो ये भी कहाँ से बनते हैं? ये भी प्रेशर को लेकर के टाइम के साथ ग्राफ बनाया जाता है, डीपी बाई डीटी। हार्ट का जो प्रेशर होता है उसको लेकर के ग्राफ बनाया जाता है। आपने देखा होगा हार्ट में दो नॉब लगाए जाते हैं, एक लेफ्ट साइड में एक राइट साइड में, तब ये काम करता है। क्लियर कि not clear?
Clear
तो कुल मिलाकर के ये क्या होता है, इंस्टेंटेनियस वेरिएशन को नापने के लिए, इंस्टेंट बदलाव को नापने के लिए, पलक झपकने के बदलाव को नापने के लिए आपको क्या यूज करना पड़ता है, डिफरेंशिएशन। ठीक है ना। तो बहुत काम की चीज है ये, तुरंत बदलाव नापने के लिए। चलिए, सो अब हम बात करते हैं कि हम डिफरेंशिएशन के मेथड्स कैसे करेंगे। We are we are talking about the method of differentiation, क्योंकि हमारे चैप्टर में केवल मेथड ऑफ डिफरेंशिएशन ही है और ज़्यादा बातें नहीं है।
Method of differentiation. मैंने बच्चों मेथड ऑफ डिफरेंशिएशन को एक अलग टाइप से बना रखा है। मैंने डिफरेंशिएशन के मेथड को मैंने फॉर्मेट में बदल रखा है। फॉर्मेट, फॉर्मेट मतलब इस तरीके में दिखाई दे, इस तरीके का कोई कपड़ा पहन करके आए तो आप उसको ऐसे ट्रीट करो, कोई इस तरीके का कपड़ा पहन करके आए तो ऐसे ट्रीट करो। आपके घर में कोई संत बन करके आ गया तो आप उसको बड़े सम्मान पूर्वक बैठा लोगे, पानी आनी पूछोगे, पैर वैर छूओगे, बोलो हाँ है ना। और कोई माइकल जैक्सन टाइप टोपी लगा के आ गया तो उसको पैर तो नहीं पड़ोगे उसका भाई, यस और नो?
Yes.
हाँ, क्योंकि एक अलग फीलिंग आती है। तो बेटा ऐसे अलग-अलग हमारे डिफरेंशिएशन के फॉर्मेट है, अलग-अलग कपड़ों में आपका क्वेश्चन आपको दिखाई देगा। तो पहला फॉर्मेट है बेटा using direct formula, using direct formula. Clear कि नॉट क्लियर? अब यूजिंग डायरेक्ट फार्मूला मतलब बेटा जो क्वेश्चन है आपको डायरेक्टली फार्मूला बेस दिखाई देंगे। एग्जाम्पल के लिए मैं बात करूं, इस तरीके के क्वेश्चन आपको दिखाई देंगे जो सीधे फंक्शन है, जिनके आपने डिफरेंशिएशन I hope पढ़ रखे हैं। एक्स की पावर एन का डिफरेंशिएशन एन एक्स की पावर एन माइनस वन। अब इस बेस में मैं आपको एक डिफरेंशिएशन दे रहा हूं, देखिए d by d x of five x की पावर फाइव, तो फाइव तो भाई मेहमान है, कांस्टेंट बाहर आ जाता है फंक्शन के, okay, and d by d x of x की पावर फाइव, तो फॉर्मूला लगा दीजिए फाइव इंटू, अब इसका डिफरेंशिएशन फाइव एक्स की पावर एक से कम कर दो, फाइव एक्स की पावर फोर, तो आंसर आ गया ट्वेंटी फाइव एक्स की पावर फोर।
Four. Four.
क्लियर?
Clear.
ये आ गया। अगर आपके पास कोई क्वेश्चन आ चुका है d by d x of root x plus two, तो ये भी बहुत सिंपल है। D by d x of root x अलग अलग कर लीजिए फंक्शन को, और d by d x of two. Now root x का डिफरेंशिएशन करने के लिए डी बाई डी एक्स पहले पावर देखिए, तो पावर के दर्शन हो चुके हैं, एक्स की पावर वन बाई टू, और कांस्टेंट अकेले अगर फंस जाए तो कांस्टेंट ऐसा फंक्शन होता है जिसमें कोई बदलाव नहीं होता है, और जब किसी में बदलाव नहीं होगा तो बदलाव की मात्रा क्या होगी, जीरो।
Zero. Zero.
जो बदले ना उसका बदलाव जीरो होता है। There is no change in constant function, yes और नो। नाउ एन एक्स की power n minus one plus zero, so कितना हो गया वन अपॉन टू एक्स की power minus one by two, तो one upon two into x की power one by two, one by two root x, बेटा ये होगा इसका answer. Clear?
हाँ
One by two root x, ये आपके पास में हो गया आपका method of differentiation, method of differentiation. Clear? Any problem?
नहीं।
तो आ, आ, बेटा ये आपके पास में मेथड ऑफ डिफरेंशिएशन में पहला फॉर्मेट मैंने आपको बता दिया यूजिंग डायरेक्ट फार्मूला। अब डायरेक्ट फार्मूला बहुत सारे होते हैं, I hope आपको याद होंगे, यदि नहीं याद है तो याद कर लीजिए क्योंकि उनके बिना काम नहीं चल सकता है बच्चों। पहला डायरेक्ट फार्मूला x की पावर n का होता है, एन एक्स की पावर एन माइनस वन। दूसरा formula d by d x of लॉग एक्स ले लीजिए आप इसको, तो लॉग एक्स में बेस ई ही काम करेगा बेटा, जिसको हम वन अपॉन एक्स बोलते हैं। D by d x of e to the power x का डिफरेंशिएशन बेटा ई की पावर एक्स होता है। D by d x of a की power x where a is some constant का डिफरेंशिएशन कितना होता है बेटा, ए की power x log of a और बेस पे ई। ओके, देन इसके बाद बारी आ जाती है ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन की, तो d by d x of sine x हमारे पास क्या हो जाएगा बेटा, cos x. D by d x of sine x के बाद में कॉस एक्स का डिफरेंशिएशन बेटा कितना हो जाएगा, minus sine x.
nine
D by d x of यदि हम टेन एक्स लेंगे बेटा तो इसका डिफरेंशिएशन हो जाएगा हमारे पास कितना, sec square x.
एक
D by d x of हम यदि कोसेक एक्स लेंगे तो सी से है मतलब नेगेटिव आएगा पहले, सी वाले नेगेटिव होते हैं, minus of cosec x cot x, और d by d x of cot x जो होगा बेटा वो होगा माइनस कोसेक स्क्वायर एक्स। तो बच्चों ये हमारे पास डिफरेंशिएशन इतने टाइप के हमारे पास आ रहे हैं। ओके, और बहुत सारे हैं बट बेसिकली हमारे ये फॉर्मूले स्टार्ट में यही लगेंगे। तो पहला मेथड आपके पास में कौन सा मैंने बताया, using direct formula. Using direct formula, आप डायरेक्ट फॉर्मूले का यूज करके अपने क्वेश्चन कर सकते हैं।
direct
तो डायरेक्ट फॉर्मूले में खासियत क्या होगी बेटा? डायरेक्ट फॉर्मूले में खासियत ये होगी कि फंक्शन सीधे सीधे एक्स पे ही डिपेंड करेगा। फंक्शन किस पे डिपेंड करेगा?
एक्स
एक्स पे ही। जैसे एग्जांपल के लिए y is equal to log of x square. अब देखिए ये x पे डिपेंड नहीं कर रहा है, लॉग का फंक्शन एक्स स्क्वायर पे कर रहा है। किस पे कर रहा है?
एक्स
तो आप इसको डायरेक्टली मेथड से नहीं कर सकते हो कि आप बोल दो कि इसको भी डिफरेंशिएट कर दिया, d y by d x equal to बोले लॉग एक्स का होता है वन अपॉन एक्स, तो लॉग एक्स स्क्वायर का हो जाएगा one by x square. No, गलत हो गया ये आपका, समझ गए? केवल एक्स बेस फंक्शन पे ही आप ये टेक्निक लगा सकते हो, अदरवाइज नहीं लगा सकते। क्लियर हो गया? केवल एक्स बेस फंक्शन पे ही आप ये टेक्निक लगा सकते हो और बाकी चीजों पे ये टेक्निक आप नहीं लगा सकते हो। ठीक है ना? जैसे आपके पास में कोई फंक्शन दिया गया है x प्लस फाइव का होल स्क्वायर और आपने कहा कि मुझे इसको डिफरेंशिएट करना है, तो आपने दिमाग लगाया कि वो एक्स स्क्वायर का टू एक्स होता है तो इसका भी टू बाहर आ जाएगा, एन एक्स की पावर एन माइनस वन, तो इसका भी टू एक्स प्लस फाइव हो जाएगा। क्या ये सही है?
हाँ नहीं।
नहीं है, ये गलत है
बार
भाई। कांस्टेंट, कांस्टेंट बाहर की बात नहीं है, आपने रूल गलत लगाया है। आपने इसमें वो सोचा कि एक्स स्क्वायर का मैं रूल लगा दूँ तो आप सोचे इसका आंसर टू एक्स होता तो इसका भी टू एक्स प्लस फाइव नहीं लगा सकते। क्यों नहीं लगा सकते? क्योंकि ये अकेला वेरिएबल नहीं है एक्स पे डिपेंड करता हुआ, ये एक्स प्लस फाइव पर डिपेंड कर रहा है। बोले क्लियर हुआ कि नहीं हुआ?
एक
हाँ, तो जो फंक्शन एक्स पे डिपेंड करे उन पे आप डायरेक्ट फॉर्मूला लगा सकते हैं, बट जो एक्स पे डिपेंड ना करें डायरेक्टली उन पे आप ये फॉर्मूला नहीं लगाएँगे। तो अब हमारा आता है format number two. Format number टू।
two
तो फॉर्मेट नंबर टू क्या है? ऐसा फ़ंक्शन जो x पे डिपेंड ना करे, है ना? तो ऐसे फ़ंक्शन को हम बोलते हैं कंपोजिट फ़ंक्शन। क्या बोलते हैं?
Composite
composite function. तो फॉर्मेट नंबर टू में यदि मान लीजिए आपके पास कोई फ़ंक्शन है f और उसके अंदर बैठा हुआ है g और उसके अंदर बैठा हुआ है x, मतलब x g पे डिपेंड कर रहा है और g किस पे डिपेंड कर रहा है? F पे। जैसे मैंने लिख दिया लॉग ऑफ़ साइन x, ये देखिए। अब अगर अकेला साइन x होता तो हमारा सिंपल फ़ंक्शन होता। अब यहाँ पे x की वैल्यू पे कौन निर्भर कर रहा है? साइन।
N
और पूरे साइन पे कौन निर्भर कर रहा है? लॉग। यस, मतलब कुछ ऐसी बात हो गई, x हो गया बेटा और x के x के पापा x के पापा हो गए f x, father of x, और उसके पापा का भाई फ़ंक्शन b apply हो गया, यानी कि brother of f x, brother of f x, ठीक है।
F
तो आपने क्या क्या देखा? X के पहले f apply हुआ x पर, जैसे यहाँ पे x पे पहले क्या अप्लाई हुआ? साइन, तो बन गया साइन x। जैसे यहाँ पे x पे क्या अप्लाई हुआ? साइन, तो क्या बन गया? साइन x। जैसे इस क्वेश्चन में x पे साइन अप्लाई हुआ है तो बन गया साइन x। और साइन x पे फिर एक और नया फ़ंक्शन अप्लाई हुआ है लॉग, तो क्या निकल करके आ गया बेटा? Log sine x. असल ज़िंदगी में समझो तो x के पापा और उस पापा का फिर भाई,
हाँ।
तो ये कैसा फ़ंक्शन हो गया? रिश्तेदारी उलझ गई, इसको बोलते हैं कंपोजिट फ़ंक्शन। क्या बोलते हैं?
Composite
composite function. तो जब भी कंपोजिट फ़ंक्शन होगा तो आपको क्या होगी? टेंशन। क्या होगी? टेंशन। और जब भी आपको टेंशन होए तो जो दे रहा हो टेंशन उसको दे देना आप टी, उसका नाम क्या मान लेना?
T
T. तो यहाँ पे टेंशन कौन दे रहा है? साइन एक्स दे रहा है टेंशन। कौन दे रहा है टेंशन?
N
Sine x. तो ये से लॉग साइन एक्स लिखा हुआ है, लॉग साइन एक्स, तो साइन एक्स आपको टेंशन दे रहा है, तो इसको क्या मान लीजिए? टी। तो बेटा इस मेथड को हम लोग बोलते हैं टी रूल। क्या बोलते हैं इसको?
T
T rule बोलते हैं। इसी मेथड को बेटा हम लोग चेन रूल बोलते हैं। इसी को बोलते हैं हम क्या? Chain rule.
N
इसी को टी रूल बोलते हैं, इसी को चेन रूल बोलते हैं। और कंपोजिट फ़ंक्शन को सॉल्व करने के लिए ये मेथड उपयोग की जाती है। जो आपको टेंशन दे रहा है उसे आप क्या मान लो? टी मान लो। क्लियर है?
हाँ।
और मन में एक लाइन बोलना, काश ऐसा होता, ठीक है ना। जैसे इस क्वेश्चन को देख करके, लॉग साइन एक्स को देख करके हमारे मन में आ रहा था काश ये लॉग एक्स ही होता। क्या होता ये?
लॉग
लॉग एक्स। बोलो हाँ या ना? तो जिसको अब एक्स तो बना नहीं सकते हो क्योंकि क्वेश्चन में खुद एक्स है, तो लॉग एक्स ना देखो तो लॉग टी तो देख सकते हो, तो काश ये लॉग टी हो जाए।
हाँ।
समझ गए?
हाँ।
तो आपकी कास की सुई जहाँ पर आके अटक रही है उसको आप टी सपोज कर लो। क्लियर? तो देखिए क्वेश्चन दौड़ करके आपका सॉल्व होगा। मैं इस क्वेश्चन से शुरुआत करता हूं आपके कंपोजिट फंक्शन की। आपके पास फंक्शन दिया गया है y is equal to log sine x। मन में क्या आएगा? कौन दे रहा है टेंशन? साइन एक्स दे रहा है।
T
काश ये log x होता तो x तो ले नहीं सकते हो, इतने को t ले लेंगे। तो लिखेंगे यहाँ पे let t equal to sine x, ठीक है ना।
sine x
चलिए अभी डिफरेंशिएट करिए, d by d x, x का इंजेक्शन लेकर के हम आगे बढ़े, x का इंजेक्शन लेकर के आगे बढ़े हम, तो d by D x यहाँ पे क्या है, log है और साइन एक्स है। बोलिए क्लियर कि not clear?
Clear
D by d x equal to log, अभी अभी मैंने बताया इसको मैंने क्या सपोज कर लिया, टी। बोलिए यस और नो।
T
अब देखिए एक नई चीज यहाँ पे होने वाली है। आपका जो वेरिएबल है अंदर का वो किसका है, टी का है, और जो आपका ऑपरेटर है वो किसका है, एक्स का है। मतलब मरीज आपका टी का है और आप इंजेक्शन लेकर के आ गए हो किसका, एक्स का। ये तो भैया गलत बात है, क्योंकि अगर मरीज को चिकनगुनिया हो रखा है तो आप उसको दस्त का इंजेक्शन नहीं दे सकते हो। क्यों भाई साहब? आप उसको, आपको उसको चिकनगुनिया का ही ऑपरेशन करना पड़ेगा, इंजेक्शन देना पड़ेगा, क्योंकि फंक्शन किसका है, टी का है। तो टी की भाषा में समझेगा ना। बोले हाँ है ना।
हाँ।
फंक्शन किसका है, टी का है, तो किसकी, किससे डिफरेंशिएट होगा, टी से। तो देखिए यहाँ पे एक नई चीज करनी है, बस इसको मत भूलिएगा। तो ये d by d x bell बजाएगा, टिंग टोंग, लॉग टी बाहर आएगा। क्या है भैया? बोलेगा डिफरेंशिएट करने आया हूँ। बोलेगा अंधा है क्या, मैं काय का फंक्शन हूँ, टी का, तू काय का इंजेक्शन है, एक्स का, जा टी वाले को भेज।
का
बोलेगा ठीक है भेजता हूँ। तो d by d x equals to, ये बोलेगा डी बाई डी टी तुम चले जाओ और तुम प्यार से डिफरेंशिएट कर आओ किसको बेटा, log T को।
T
और यहाँ पे हो गया d t by d x.
D
अब लॉग टी का डिफरेंशिएशन कितना हो गया, वन अपॉन टी, और यहाँ पे आ गया d t by d x.
D N
ये हो गया d by d x. Clear? One by t d t by d x. तो डी बाई डी एक्स की value one upon t d t by d x.
D X
So d by d x equals to one by t, one upon t. देखिए टी की वैल्यू वन अपॉन टी यानी one by sine x, one by sine x into d t by d x.
sine x
देखिए टी तो हमने वापस पुट कर दिया। अब d by d x, t की वैल्यू क्या है हमारे पास में, sine x.
sine x
T की वैल्यू कितनी है, sine x है कि नहीं है?
sine
ये देखिए टी की वैल्यू हमारे पास साइन एक्स है, तो वन अपॉन साइन एक्स तो बैठा हो गया। अब देखो तो कितना हो गया ये वन बाई साइन एक्स। अब साइन एक्स का डिफरेंशिएशन आप लोग जानते हैं कितना होता है, कॉस एक्स। तो ये बन गया cos x upon sine x.
आंसर कितना आ गया बेटा? कॉट एक्स जी हाँ तो फाइनली आपके पास आंसर आ चुका है d by d x equals to cot of x. Clear?
हम्म,
So ये डिफरेंशिएशन आपका सिंपल टाइप से हो गया, तो आपको यही करना है। लॉग साइन कोई भी फंक्शन आपके पास में आ जाए आपको इसी तरीके से काम करना है। चलिए देखते हैं पहला क्वेश्चन आपका, ये देखिए differentiate with respect to x. ये देखिए इतना बड़ा सा क्वेश्चन है। अब क्या हो सकता है, बच्चे सोचेंगे चलो इसको पावर फाइव से लेके खोल दो। भाई पावर फाइव से लेके खोलोगे तो जान निकल जाएगी, क्योंकि बहुत बड़ा फंक्शन है। एक तो ट्राइनोमियल है अंदर, तीन टर्म है, है ना।
हाँ
तो क्या होगा, काश तुम x की पावर फाइव होते। बोलो मन ने बोला कि नहीं बोला?
हम्म,
मन ने बोला कि काश तुम x की पावर फाइव होते। तो मन जिसको बोल रहा है x बनाने को, उस पूरे के पूरे को t मान लो, क्योंकि पिक्चर में खुदा ही x है। तो जब क्वेश्चन में ही x है तो उसको x तो ले नहीं सकते हो इतने बड़े फंक्शन को। तो इसको क्या सपोज कर लोगे आप, t।
टी
ये किताब वाले भाई साहब इसको u ले लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं, t ले लो, u ले लो, z ले लो, जो लेना हो ले लो। ओके, तो क्वेश्चन है x cube minus two x minus one whole to the power five, x cube minus two x minus one whole to the power five. तो जो आपके पास क्वेश्चन है y is equal to x cube minus two x minus का one whole to the power five, ये आपके पास में फंक्शन दिया गया है। अब आपको डिफरेंशिएट करना है, तो हम तो नन्हे मुन्ने बच्चों की तरह डिफरेंशिएट करने आगे बढ़े कि रास्ता एकदम साफ है, फूल बिछे हुए हैं रास्ते में, मगर क्या पता कि ये जालिम दुनिया हमें जीने नहीं देगी। ये देखिए भाई साहब, पावर फाइव आ गई, आ गई।
हाँ
पावर फाइव आते ही हमारे होश गुल कि सर जी ने तो हमें केवल एक ही फॉर्मूला पढ़ाया है, एक्स की पावर एन वाला, और उसमें एक्स सिंगल होना चाहिए, और यहाँ तो इतना सारा मसाला भरा हुआ है। तो हमने कहा चलो एक काम करते हैं, इस पूरे को हम टी सपोज कर लेते हैं। तो let t equal to x cube minus two x minus one. बोलिए क्लियर? तो क्वेश्चन नया मोड़ ले लिया, d by d x equal to d by d x of t to the power five, t to the power five. अभी भी एक्स है यहाँ पे, तो बेल बजाएगा जाकर के दरवाजे के सामने। So d by d x left में तो चलते ही रहेगा, टिंग टोंग, टी बाहर निकल करके आया। क्या करना है, डिफरेंशिएशन करना है। अबे अकल के अंधे, टी का मैं फंक्शन हूँ, लेकर के आया यहाँ पे, तो ये क्या हो जाएगा, D by D T और टी की पावर फाइव।
D T
अब जो वादा किया है निभाना पड़ेगा, समझ गए। जो नीचे डी टी दिया तो बदले में डी टी कहाँ ले लिया, ऊपर, और ये जो डी एक्स गया था ये पिक्चर में वापस आ गया, आ गया, मतलब हिसाब किताब बराबर हो चुका है। समझ गए आप कि नहीं समझे?
हाँ।
देखिए नीचे भी डी टी ऊपर भी डी टी, बात खत्म ना।
हाँ।
ओके चलिए अब ये डिफरेंशिएट हो जाएगा एन एक्स की पावर एन माइनस वन, तो फाइव टी की पावर फोर, क्योंकि सिंपल हो गया। और d by d x, t की वैल्यू पुट कर दो भाई साहब, तो टी की वैल्यू है x cube minus two x minus one, यही है ना टी की वैल्यू।
हाँ।
ये तो जानी पहचानी चीजें हैं। X cube minus two x minus one. अब क्या डी एक्स इनको डिफ्रेंशिएट कर लेगा? बड़े आराम से कर लेगा, कोई दिक्कत नहीं है। तो फाइव टी की पावर फोर, टी की वैल्यू रख दीजिए, अपना काम हो चुका है। X cube minus two x minus one की होल पावर फोर।
फोर
अब चलिए डिफ्रेंशिएट करते हैं। सबसे पहले एक्स क्यूब का कितना हो जाएगा?
थ्री
थ्री एक्स स्क्वायर, फिर माइनस टू कॉन्स्टेंट है बाहर आ जाएगा।
हाँ।
एक्स का कितना होता है? वन। एक्स का कितना होता है? वन, और माइनस वन का अकेला है तो कितना हो जाएगा? जीरो। तो three x square minus two, और यहाँ पे फाइव बैठा हुआ है तो फाइव को मल्टीप्लाई कर दो अंदर उसके साथ, फाइव थ्री जा fifteen x square and five two जा टेन। क्लियर? ये वाला पाँच जो है ना बेटा, ये इसमें चला गया अंदर इसके, नहीं गया? नहीं आएगा, आ जाएगा ना।
आ जाएगी
और यहाँ पे x cube minus two x minus one की होल पावर फोर, यही आपका आंसर बन जाएगा। ओके, तो ये है हमारा आज का टॉपिक जिसको हम कहते हैं बेटा टी रूल, टी मेथड, है ना।
हाँ।
ये देखिए, अब यहाँ पर इसको तीन मेथड से कर रखा है कि जिससे आपको पहला तो टी रूल लगा रखा है, दूसरा क्या कर दिया, ओहो हो, महानता की चेष्टा ही पार कर दी इसने तो। दूसरा इसने क्या करा, दूसरा इसने, ये पहला मेथड है, अच्छा इसकी वैल्यू निकाल ली। दूसरी मेथड है बेटा, इसने इसको differentiating with respect to x, अच्छा डायरेक्टली मेथड कर दिया इसको, एक ये एक शॉर्टकट है, इसने मेथड नहीं बोलना चाहिए इसको। अगला देखिए, अगला क्वेश्चन ये है, डिफरेंशिएट द फॉलोइंग फंक्शन. अब ये देखिए फिर इतना बड़ा इसके अंदर फंक्शन बैठा हुआ है, इसको क्या सपोज कर लेंगे, टी। जैसे ही आप टी सपोज कर लेंगे तो ये y is equals to बन जाएगा t की पावर फाइव बाई टू।
टू
तो डिफ्रेंशिएट करेंगे d y by d x equals to, तो d by d t, t की power five by two, clear. और यहाँ पे आ जाएगा कितना, d t by d x. मैंने डायरेक्ट कर दिया, चल गया कि नहीं चल पाएगा, ठीक है ना।
चल जाएगी
चलिए देख लीजिए डायरेक्ट के बिना भी। तो यदि मैं x के रिस्पेक्ट में इसको डिफरेंशिएट करूंगा तो वही बातें होंगी फिर से जो बताई मैंने, d by d x t की power five by two, टिंग tong d by d t, t की power five by two and d t by d x, clear.
clear Clear
Yes, तो ये बेटा इस तरीके से आप इस फंक्शन को डिफरेंशिएट फिर कर दीजिएगा, ये वाला पहला पार्ट सॉल्व हो जाएगा। ओके, अब चलिए इसकी मैं बताता हूँ आपको शॉर्ट ट्रिक जिसका नाम है डंडा मेथड। ये शॉर्ट ट्रिक आपको कहाँ लगानी है, अभी तो आप ये छोटे-छोटे क्वेश्चन कर रहे हैं, मतलब इन्हीं पर डेडिकेटेड, बट जब आप बड़े-बड़े क्वेश्चन करेंगे तो ये वहां पर छोटे-छोटे एज ए पॉइंट यूज होंगे, तो वहां पर आपको यूज करना है डंडा मेथड। कौन सा मेथड? हाँ, डंडा मेथड। ये किसी किताब में नहीं है ऐसा नाम लिख करके डंडा मेथड, एक तरीके की शॉर्ट ट्रिक है। देखिए y is equal to log sine x है, जैसे ये क्वेश्चन है आपके पास में, तो आपको क्या लेना है, एक डंडा लेना है। तो d by d x equals to, ये डंडा सबसे पहले किसके ऊपर चलेगा बेटा, लॉग के ऊपर। किसके ऊपर चलेगा, लॉग।
लॉग
आगे वाले को x मानिए और बस डंडा चलाते जाइए। तो लॉग x का डिफरेंशिएशन क्या होता है, वन अपॉन एक्स।
एक्स
तो वन अपॉन एक्स की जगह कौन बैठा है भैया, साइन एक्स।
साइन
फिर डंडा चलाइए, साइन, साइन का डंडा क्या होता है? कॉस। साइन का डिफरेंशिएशन क्या होता है?
Cos
कॉस, और आगे वाला जो भी है कॉस ऑफ एक्स। अब डंडा एक्स पे चलाइए, एक्स का डिफरेंशिएट कितना होता है?
one
वन, तो आगे आंसर सीधे कॉस अपॉन साइन कितना हो जाएगा भाई साहब?
cot
कॉट ऑफ एक्स। ठीक है, एक और क्वेश्चन लेते हैं हम, y is equal to log sine x square plus five. ये देखिए इतना बड़ा क्वेश्चन है, log sine x square plus five. अब वैसे तो यदि इसको आप करोगे मेथड से तो पहले आप इसको पूरे को टी लेना पड़ेगा। क्या लेना पड़ेगा?
T
टी। एक बार इसको पूरे को टी लेना पड़ेगा, फिर जब अंदर आओगे तो इसको भी कुछ लेना पड़ेगा, यू लेना पड़ेगा, मतलब दो बार इसमें कंपोजिशन लगा है। समझ में आया?
हाँ।
हाँ, ये तीन फंक्शन यहाँ पे है, ठीक है ना। पहले अंदर एल्जेब्रिक फंक्शन है, फिर बाहर साइन फंक्शन है, और फिर बाहर कौन सा फंक्शन है?
लॉग
लॉग फंक्शन। ठीक है, अब डंडा मेथड में सिखा रहा हूँ कैसे, चलिए डंडा मेथड काम करेगा। तो सबसे पहले डंडा किसके ऊपर चलेगा? लॉग के ऊपर। तो लॉग का क्या होता है? वन अपॉन एक्स। तो वन अपॉन एक्स की जगह पूरा मसाला बैठा है, इसको रख दीजिए sine x square plus five.
nine five
अब साइन के ऊपर डंडा चलाइए, साइन का क्या होता है? कॉस एक्स। तो कॉस और एक्स की जगह ये पूरा मसाला x square plus five into, अब एक्स स्क्वायर के ऊपर डंडा चलेगा, बोलिए कितना हो जाएगा?
five
टू एक्स, और फाइव का कितना हो जाएगा?
zero
जीरो। तो फाइनली इसका जो आंसर आएगा बेटा वो आंसर आएगा टू एक्स, और कॉस और साइन तो ये तो ट्रिग्नोमेट्रिक है तो डिवाइड हो जाएंगे। कॉस अपॉन साइन क्या होता है? कॉट। तो cot of x square plus five, ये इसका आंसर बनेगा। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। तो ये डंडा मेथड है, समझ गए ना। तो जल्दबाजी के लिए आप इसको इस्तेमाल करेंगे, बट अभी कोई नहीं करेंगे क्योंकि अभी आपके सीखने का वक्त है। यहाँ पर ये जो क्वेश्चन आपको दिए गए हैं किसके हैं? सीखने के हैं। अब ये देखिए कितना सिंपल क्वेश्चन है इसमें, x square plus four x minus seven की होल पावर कितना?
two हाँ
वन बाई टू है ना, होल पावर। तो फिर इसको पूरे को टी ले लीजिए, सॉल्व कर डालिए। मतलब बहुत ही सिंपल सिंपल क्वेश्चन है। ये देखिए यहाँ पे रूट पर रूट, ओ हो हो हो, मतलब दो बार कंपोजिशन लगेगा। कितने बार?
हाँ वन
दो बार कंपोजिशन यहाँ पे लगेगा, ठीक है ना। करने की कोशिश करिए, इसको नहीं बनेगा तो फिर बताऊंगा। कि देखिए कितने बड़े बड़े क्वेश्चन आपको दे रखे हैं। ये देखिए पावर फाइव है, यहाँ पे थ्री है, मतलब इसको मैं कैसे लिखूंगा? थ्री अपॉन फाइव की तो छुट्टी कर दो, बेवजह कांस्टेंट है, बाहर बैठे रहेंगे। बोलिए ऐसा नो, ये चमकाने के लिए आपको दिए गए हैं बिना बात के।
हाँ
क्लियर? अब देखिए आगे की बात करते हैं। तो यहाँ पे ऊपर कौन बचा? वन, और नीचे बचा बेटा two x square minus seven x minus five की होल पावर कितना? फाइव। देखो बेटा क्यूब रूट हटता है तो पावर कितनी आती है? वन बाई थ्री। तो बेटा फाइव बाई थ्री हो जाएगी कि नहीं हो जाएगी? तो फाइव बाई थ्री जब ऊपर जाएगा बेटा थ्री अपॉन फाइव, यहाँ पे फाइव बाई थ्री जब ऊपर जाएगा तो two x square minus seven x minus five की होल पावर कितनी हो जाएगी?
माइनस
माइनस फाइव बाई थ्री। तो राजा हम है, इस पूरे को टी ले लीजिए, ले लेंगे तो डिफरेंशिएशन बड़े आराम से बन जाएगा फिर तो।
क्लियर कि नॉट क्लियर? इसमें पहले आप इसको रेशनलाइज कर लो तो ज़िंदगी आसान हो जाएगी। क्लियर? और फिर आप डिवीज़न रूल लगा सकते हैं। इसमें क्या लगा सकते हैं? Division rule. अच्छा, रेशनलाइज नहीं भी करना है तो दो फ़ंक्शन का सब्ट्रैक्शन करके जैसे इन्होंने लगा दिया है वो भी आप लगा, बट पावर बैठी हुई है तो अंदर वाले को पूरे को टी मानना पड़ेगा पहले आपको। क्लियर है? तो अंदर वाले को पूरा टी मानना पड़ेगा। जैसे यहाँ पे इन लोगों ने तो अलग अलग तरीके से डायरेक्टली डंडा मेथड लगा दिया, एन एक्स की पावर एन माइनस वन। आप ऐसा ना करें, आप टी लेकर के करें, उसमें ज़्यादा रिलैक्स रहेगा आपको। ठीक है? अगला देखिए cos of x square plus a square, डंडा मेथड का बहुत सिंपल एप्लीकेशन। कॉस के ऊपर डंडा चलाइए, कितना हो जाएगा? Minus sine
हाँ।
x square plus a square, क्योंकि कॉस एक्स का differentiation minus sine x. Now x square का, अब साइन एक्स स्क्वायर के ऊपर डंडा चलेगा तो कितना हो जाएगा बेटा? टू एक्स, और ए तो कांस्टेंट है तो जीरो। कितना आंसर आ गया? Minus two x sine x square plus a square. Clear है कि नहीं है?
हाँ।
चलिए चेक कर देते हैं। ये देख लीजिए minus two x sine x square plus a square.
Yes.
But बेटा आपको करने का मेथड ये चाहिए, क्लियर है ना?
क्लियर।
तो इस तरीके से आपको ये करना है। चलिए करते हैं।